है एवरीवन माई नमन और वेल्कम बैक टो टेक प्लस गैजेट्स तो गैस आज की वीडियो कोई टेक रिलेटेड या गैजेट्स रिलेटेड नहीं होने वाली है लेकिन जो नए यूट्यूबर्स हैं मेरी तरह या फिर जो नया अपना यूट्यूब चैनल स्टार्ट कर रह वीडियो आज की बहुत important है I know मेरी भी जो audio अभी आपको आ रही होगी बहुत जाथ echo आपको जो है सुनाई दे रहा होगा और मेरी भी कोई इतनी जाथ परफेक्ट audio नहीं है बट मैं improve करने की बहुत जाथ कोशिश कर रहा हूं लेकिन आप जो अभी side में मेरे देख रहा है या फिर कोई भी room में video बना रहे हो तो आपकी audio जो होती है वो wall से टकरा के echo create करती है लेकिन जब ये लगे होते हैं आपके walls में तो ये जो है एक तरीके से sound को absorb कर लेता है मलब sound जैसी इससे टकराती है तो ये वापिस नहीं भेजता है अपनी तरफ ही absorb कर लेता है इसलिए इसको जो है लगाए जाता है तो आज की वीडियो में हम इसको जो है अपनी walls में लगाने वाले है तो आप जो अभी ये room देख रहा है जहां पर मैं video shoot कर रहा हूं ये तरीके से पूरा खाली सा ही room में आपको सिर्फ एक desktop का table देखने को मिल जाएगा उसी के side में आपको कु है कि जब भी कोई sound वगरे आप अच्छा चाहते हो तो उसके लिए आपको जो है एक proper mic की बहुत जादा requirement होती है एक mic आपके पास काफी अच्छा हो तो उसके गारान बहुत जादा improvement जो है आप अपने audio में ला सकते हैं पहले जब मैं video shoot करता था तो मैं जो हूँ अपने OnePlus 6 phone से ही करता था कोई भी mic वगरे यूज नी करता था phone का ही mic जो है directly use करता था लेकिन उसके बाद मुझे लगा कि भाई audio की quality जो है मुझे improve करनी चाहिए तो उसके बाद मैंने ये Boya का mic जो है purchase किया है ये जो mic है वो almost सभी बड़े-बड़े YouTuber भी use करते है आज के time पे काफी लेकिन इसकी दिक्कत ये कि इसको आप जितने भी पास से बोलोगे उतनी अच्छी audio ये record करता है दूर जाओगे तो उतनी अच्छी audio record नहीं करता है जिसे आपको अभी समझ में आ ही गया होगा कि आपको audio जो है अभी अच्छा सुनाई दे रहा होगा लेकिन जैसे दूर ल लेकिन उसकी quality काफी अच्छी है क्योंकि वो echo को भी कम करता है प्लस जो भार की noise होती है उसको भी काफी दाद करता है जो ये mic नहीं करता है तो मैं आगे in future उसको purchase करने की पूरी कोशिश करूँगा और मैं आप लोगो उसके बारे में बता हुआ तो guys हम सबसे पहले ये जो Acoustic Form है इसको मैंने Amazon से purchase किया है ये जो brand है वो है MMT Acoustic मेरे को randomly मैंने search किया तो ये सबसे अच्छी brand मुझे Amazon पर दिखी थी इसके 18 pieces जो है मुझे मिले है 2295 रूपीज में sale में जो है मुझे मिले है वैसे इसका price जो है 2500 रूपे तक चला जाता है तो आप इसको purchase कर सकते हो अ Double-sided tape के कुछ हिस्से जो है मैं एक form के चारो हिस्से में लगाऊंगा और इसके बाद directly अपने wall से stick कर दूँगा अगर आप directly wall से stick नहीं करना चाते हैं तो आप एक plywood पे जो है इसको चिपका सकते हैं design अपने हैसाब से सारे forms को उसके बाद अपने उस plywood को अपने दिवार पे लगा सकते हैं या फिर आप favicol अगरे का भी use करके अपने wall पे लगा पाऊँगे तो बहुत सारे अलग-अलग तरीके हैं लेकिन मैं ने जो है जादा headache नहीं लिया है मैं simply double-sided tape के थ्रू जो है इसको लगाऊंगा तो फटा फट से इसको जो है हम लगा देते हैं उसके हुआ है तो गैस अभी आप जो sound सुन रहे हैं वो acoustic form लगाने के बाद सुन रहे हैं मैंने पूरी तरीके से जो है हर जगे लगा दिया है like corners वगरे में भी जो है acoustic form लगाया है और दोनों walls में लगाया है तो guys मुझे comment में बताइए कि आपको क्या changes लगे हैं और आप लोगों के लिए एक suggestion मुझे देना है वो ये कि जब आप ये form लगाने का काम कर रहे हैं तो आप जरूर किसी ना किसी की help लें तो मैंने अपनी बहन की help लिए जो camera के पीछे है तो thanks to my sister अगर मैं अकेले लगाते हैं तो कम से कम 4-5 घंटे तो मुझे लग जाते हैं तो मैं suggest करूँगा कि आप किसी ना किसी की help ज़रूर लें तो guys इस वीडियो में सिर्फ इतना ही मुझे आप लोगो जस्ट चीजे दिखानी जी तो किस तरीके से यह acoustic form काम करते है कैसे क्या आप लगा सकते हो that's it guys इस वीडियो में सिर्फ इतना ही मिलते है नेक्स वीडियो में इस वीडियो को like जरू करना अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो और यह form अगर आप purchase करना जाते हो तो इसकी best bang link मैंने description में दे दिये amazon की है आप वहाँ से जाके purchase कर सकते हैं तो मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए bye bye take care and peace